नमस्कार दोस्तों, Mera Nam Swapnil Madkar और मैं आपको यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग और मराठी टाइपिंग कैसे करनी है इसकी वीडियो मैंने आपके लिए upload ki hai. लेकिन आज मैं आपके लिए एक अलग वीडियो लेके आया हूँ। ये video mere sister ने बनाई है। इस वीडियो की सहायता से आप cube को आसानी से solve कर सकते हो। अगर ये video आपको पसंद आई तो आप आने वाली part 2 और part 3 की video ज़रूर देखें। अगर आपको video पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और कमेंट करो।
Hi Friends, क्या आपने भी कभी इस तरह के cube को solve करने की कोशिश की है, पर घंटों मेहनत करने के बाद भी आप इसे solve नहीं कर पाए? तो आप इस video को ज़रूर देखें। मैं आज आपको एक ऐसी मेथड बताने जा रही हूँ जिससे आप इस cube को कुछ ही मिनटों में solve कर सकेंगे। आप जब इस cube को solve करते हैं तो आप ज़रूर ही इसकी एक साइड solve करने की कोशिश करते होगे और आप जब दूसरी साइड करने जाते होगे तो पहली साइड बिगड़ जाती होगी। इसलिए आप ये याद रखिए कि हमें उसके साइड नहीं, एक एक लेयर कंप्लीट करनी है। तो चलिए अब आज हम पहली लेयर solve करना सीखेंगे। पहली लेयर solve करने के लिए हमें वाइट सेंटर को ऊपर की तरफ रखना है और उसके बाद हमें वाइट क्रॉस कंप्लीट करने की कोशिश करनी है। पर ये बात याद रखिए, क्रॉस कंप्लीट करते वक्त उसके जो साइड्स है वो उसके सेंटर से मैच होने चाहिए, उसी साइड के सेंटर से। तो चलिए इस तरह से हम लोग एक वाइट क्रॉस कंप्लीट करके लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी वाइट साइड यहाँ पे है जो हम ऊपर ले सकते हैं, पर ये जो ऑरेंज साइड है उसको, उसको इस सेंटर से मैच करना है। तो हम किस तरह से करेंगे, तो पहले हमें वो जो वाइट साइड है उसके साइड को उसके सेंटर से मिलाना है और फिर हमें उसे ऊपर लेना है। तो इस तरह से हमारे क्रॉस का एक साइड बन गया। अब इस रेड साइड को तो आप देख सकते हैं कि वाइट क्रॉस कंप्लीट हो गया है, उसके साइड्स भी मैच हो गए हैं। अब हमें उसके कॉर्नर्स को अपनी जगह पर लाना है। तो उसके लिए हमें एक फॉर्मूला याद रखना है जिसमें चार स्टेप्स हैं। हम्म, तो उसमें आप उस फॉर्मूला को पहले अच्छी तरह से याद कर लें। हमें उसको राइट साइड से करना है। तो फॉर्मूला, इस फॉर्मूला का स्टेप वन है राइट अप, स्टेप टू है अपर साइड को हमें राइट साइड से अपोजिट साइड में पुश करना है, स्टेप थ्री राइट साइड को डाउन करें और स्टेप फोर है हमें अपर साइड को राइट लेफ्ट हैंड से पुश करना है। तो आप इन चार स्टेप्स को अच्छी तरह से याद कर लें। इसे रिपीट करके ही हमें इन कॉर्नर्स को अपनी जगह पर लाना है। तो चलिए पहले कि इस कॉर्नर को यहाँ पे कैसे लाएंगे। अब यहाँ पे जो कॉर्नर होगा उसमें होगा रेड, ग्रीन और वाइट। तो हम वो वाला कॉर्नर ढूंढेंगे जिसमें है रेड, ग्रीन और वाइट। तो ये आप देख सकते हैं ये कॉर्नर यहाँ है। पहले हमें उस कॉर्नर को अपनी जगह पर लाना है। हम्म, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें इस कॉर्नर को लाना है। पहले हम उसे एक, उसके ऊपर ले आएंगे, रेड और ग्रीन के बीच में ऊपर ले आएंगे और फिर हमें उन चार स्टेप्स को फॉलो, फॉलो करना है या कंप्लीट करना है, रिपीट करना है। एक, दो, तीन, चार। आप देख सकते हैं अभी एक ही बार में ये कॉर्नर नीचे आ गया। कभी-कभी हमें इस फॉर्मूला को तीन से चार बार रिपीट करना पड़ेगा, फिर ये कॉर्नर नीचे आएगा। अब हम दूसरा कॉर्नर अपनी जगह पर लेंगे इसी तरह से। अगर आपका कोई कॉर्नर वाइट वाला नीचे आ गया है तो आपको उसी चार स्टेप से इसको ऊपर भी ले सकते हैं। एक, दो, तीन, चार। तो इन चार स्टेप में आपने उसे ऊपर मूव कर लिया। अग-, और इस कॉर्नर को आपको जिस, जिस, जिस कॉर्नर में लेके जाना है उसे उस तरफ मूव कर देना है। अब यहाँ पे है ग्रीन, ऑरेंज और वाइट, तो ये यही का कॉर्नर है। इसको हम सिर्फ फिर उन चार स्टेप्स को रिपीट करके जगह पर लाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये कॉर्नर नीचे आ गया। अब यहाँ पे चाहिए हमें ऑरेंज, ब्लू और वाइट, जो ऑलरेडी यहाँ पर ऊपर है। अगर ये दूसरी जगह पे है तो हमें उसे उसके ऊपर लेकर आना है और फिर वो चार स्टेप्स को रिपीट करना है राइट हैंड से। एक, दो, तीन और चार। आप देख सकते हैं कॉर्नर नीचे आ गया है। अब हमें ढूंढना है लास्ट कॉर्नर। अब आप देख सकते हैं ये कॉर्नर यहाँ नीचे है, फिर भी हमें वही चार स्टेप्स रिपीट करके उसको अपनी जगह पे सीधी सही तरीके से लगाना है। एक, दो, तीन, चार, अब ये अपनी जगह पे नहीं आया, हमें उस स्टेप्स को रिपीट करना है। एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। आप देख सकते हैं आप अपनी एक लेयर कंप्लीट हो चुकी है। पहले हमने वाइट क्रॉस बनाया, फिर हमने कॉर्नर्स को एक फार्मूला यूज़ करके अपनी जगह पर लेकर आए। अब दूसरी लेयर बनाना हम दूसरे पार्ट्स में देखेंगे।
आज cube को तो इस तरह आज हमने cube की एक नंबर की लाइन कैसे solve करनी है यह सीख ली है। आने वाले video में हम दो नंबर की लाइन और तीन नंबर की लाइन कैसे solve करनी है यह सीखने वाले हैं।